नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। जब एक सरकारी नौकरी लगता है किसी बंदे का तो वो नौकरी करते हैं, मान लेते हैं कि तेईस साल तक वो नौकरी करते हैं। तेईस साल के जर्नी में पंद्रह साल तक वो कुछ पैसा एक्यूमुलेट करते हैं और एक जगह का, एक शहर का कॉर्नर का प्लॉट खरीद लेते हैं और एकदम सीना चौड़ा करके घूमते हैं कि भाई हमने तो पंद्रह साल में एक प्लॉट खरीद लिया। उसके बाद जर्नी आगे शुरू होता है। तेईस साल के सर्विस तक उन्होंने तीस लाख रुपए एक्यूमुलेट कर लिया। इसके बाद उस नौकरी से वो डिस्चार्ज करते हैं और नए बैंक के नौकरी में लगते हैं, जहां उनका सैलरी साठ हजार रुपये पर मंथ होता है और जो पेंशन होता है पहले नौकरी से तीस हजार रुपये पर मंथ होता है। जब नया नौकरी लगता है बैंक में तो बैंक के कर्मचारी के दिमाग में एक अच्छा सा कैलकुलेशन बैठा हुआ है कि बैंक जो लोन देते हैं ना, वो फ्री में लोन देते हैं। तो उनके दिमाग में आता है कि सत्तर लाख रुपया लोन ले लेता हूं, कॉर्नर का प्लॉट खरीदा ही हूं पहले से, उसमें एक बिल्डिंग ठोक दूंगा और फ्री में देता है तो मतलब लगभग पांच परसेंट का ब्याज है, पच्चीस साल तक ई एम आई चलाऊंगा जब तक नौकरी है, तो लगभग चालीस हजार नौ सौ इक्कीस रुपया हमका ई एम आई आएगा। तो सत्तर लाख रुपया उन्होंने लोन ले लिया, तीस लाख रुपया उन्होंने एक्यूमुलेट करके रखा था, दोनों मिला के कितना हो गया, एक करोड़। जब एक करोड़ का बिल्डिंग ठोकूंगा तो भूमि पूजन करूंगा, बिल्डिंग पूजन करूंगा, स्टेटस पे लगाऊंगा, गृह प्रवेश करूंगा, लोगों में बताऊंगा कि भाई हमने एक करोड़ का मकान ठोक लिया है। और फिर इस तरह का स्टेटस देख के मेरी वाइफ, मेरी मम्मी कहती है, देखो मोहन ने एक करोड़ का बिल्डिंग बना लिया, सोहन ने भी एक करोड़ का बिल्डिंग बना लिया। मैं कहता हूं कि बना लिया ना, अब अब उसके पास एक करोड़ रुपया नहीं है ना, जिनको जो करना है करने दो, मेरा रास्ता मैं चल रहा हूं, मैं इसी रास्ते पे चलूंगा। बस आप धूप में दो घंटा बैठिए, नारियल पानी पीजिए, सेब खाइए, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाइए, अपने ज़िंदगी पे ध्यान दीजिए, घर प्लॉट फ्लैट पे ध्यान मत दीजिए। अब कहानी आगे बढ़ाते हैं। यहाँ तीस हजार रुपये पेंशन है और साठ हजार रुपये बैंक से उनको सैलरी मिलता है। साठ तीस कितना हो गया, नब्बे हजार। नब्बे हजार में चालीस हजार रुपया ई एम आई में स्वाहा हो गया, तो बचा कितना, पचास हजार रुपया। इस पचास हजार का मतलब जानते हैं, चालीस बयालीस पैंतालीस छियालीस जब एज हो जाए और पचास हजार रुपया इनकम घर में आए, बाकी इनकम तो है नहीं, आपने एक मोढ़ा बना कर रख दिया, एक करोड़ का फ्लैट है भाई, लेकिन पचास हजार रुपया पर मंथ ही जीवन में आ रहा है। उस पचास हजार से पता है क्या होता है, सिर्फ एक चीज होता है, nine M to seven P M, nine M to seven P M, nine M to seven P M. पता करने की कोशिश करेंगे ना, वाइफ जी को इंसुलिन भी ले रही है, शुगर का मेडिसिन चल रहा है, बीपी का मेडिसिन चल रहा है, रात में नींद अच्छा से नहीं आता है, हस्बैंड कहीं और जॉब कर रहे हैं, वाइफ कहीं और रह रही है। तो क्या सच में इसी तरह का जिंदगी जीने के लिए सोचे थे कि यही जिंदगी जिएंगे? फिर आप कहेंगे ये सब तो कभी सोचा ही नहीं कि जिंदगी कैसे जीना है, बस जो सब लोग ले रहे हैं तो हम भी ले रहे हैं। ऐसे नहीं करना है। ये सोचिए कि 45-50 के एज में आपको कंफर्ट से रहना है, अपने शरीर पे ध्यान देना है, बच्चों पे ध्यान देना है, घर पे ध्यान देना है। मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा कैलकुलेशन दिखाता हूँ, दिमाग आपका सन्न हो जाएगा कि ऐसा जिंदगी में होता है क्या, हमारे जिंदगी में हुआ है। ये, ये इस तरह से है कि मात्र पांच हजार का एसआईपी किया होता अपनी जिंदगी में, उन्होंने कितना समय अपनी जिंदगी का टोटल दिया, तेईस साल तो एक नौकरी किया और पच्चीस साल का ईएमआई, दोनों को जोड़ेंगे, मैं चालीस ही मानता हूं, चालीस साल तक पांच हजार पर मंथ का मात्र एसआईपी किया होता, वो प्लॉट फ्लैट कॉर्नर का बिल्डिंग नहीं ठोका होता, तो पाँच हज़ार रुपया पर मंथ मात्र बारह परसेंट का रिटर्न कैलकुलेट करूं, जमा करेंगे चौबीस लाख रुपया, पाँच करोड़ चौरानवे लाख रुपया बनता है। क्या है वो बिल्डिंग का प्राइस पाँच करोड़ चौरानवे लाख रुपया? जिनके जिंदगी में इतना पैसा होता है ना, वो खूब खुशहाल होते हैं, मिडिल क्लास से अपर क्लास में स्विच कर जाते हैं। मेरा जिंदगी कुछ ऐसा ही चल रहा है। पर यदि अगर दस हजार का एसआईपी कर दें तो दस हजार के पर मंथ के एसआईपी में देखेंगे आप कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे भैया कितना होता है। चालीस साल तक बारह परसेंट का रिटर्न हो, ग्यारह करोड़ अट्ठासी लाख रुपया होता है। ये तो बारह परसेंट का रिटर्न है, जबकि मिड कैप स्मॉल कैप में करेंगे तो लगभग पंद्रह परसेंट का रिटर्न अगर आपको डिलीवर हो तो पैसा बनता है इकतीस करोड़ चालीस लाख रुपया। सोचा है कभी इकतीस करोड़ चालीस लाख रुपया जिंदगी में हो सकता है? आप और हम नहीं सोचते हैं, पर वो बैंक सोचते हैं। वो बैंक जानते हैं कि इसको बेटा को फंसा दो, सिंपल इंटरेस्ट बोल के कम इंटरेस्ट करके, आप तो हमारे एम्प्लॉय हैं, आपको फंसा दिया तो आप फंस गए और एक करोड़ का घर लेके आप जिंदगी भर उसका नौकरी करते रहते हैं, nine to seven, nine to seven में आप फंस के रह जाते हैं। तो जो लोग इस तरह के कैलकुलेशन में फंसे हुए हैं, मैं ऐसे दस लोगों को पर्सनली जानता हूं कि इस तरह से फंसे हुए हैं और जिंदगी में कुछ सुखमय जिंदगी नहीं है। जो पहले जिंदगी जी रहे थे उससे ज्यादा बदतर जिंदगी जी रहे हैं। आपको फिर भी कुछ भी नहीं समझ में आता है फाइनेंस के बारे में, कैलकुलेशन के बारे में, तो आप मेरे नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कीजिए।